Hello student, welcome to my channel bsc education lectures। तो आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे bsc 2nd year minor chemistry paper second के most important question. First and, uh, unit first और सेकंड के हम बता चुके हैं, आप लोग playlist में जाके देख सकते हो। First year, second year, third year के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग playlist में जाके देख सकते हो। एंड इनके सॉल्यूशन bsc 2nd year chemistry की playlist पे जाके देख सकते हो। इन, इन सभी क्वेश्चंस को हम आप लोग को नोट्स प्रोवाइड करा देंगे। एंड आप लोग टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा bsc education lectures के नाम से, इसकी पीडीएफ आप लोग को वहीं पर मिल जाएगी। ठीक है, यूनिट थर्ड में आप लोग का फर्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, अवस्था फलन एवं पथ फलन को समझाइए। यूनिट, अ, थर्ड में आप लोग के देखो, जैसा कि पता है पैटर्न चेंज है थोड़ा सा, yearly wise and, uh, yearly wise और आप लोग का new educationpolicy के बेस सिलेबस आ चुका है, तो इसीलिए हम ये आप लोग के लिए वीडियो लेके आए हैं। क्वेश्चन सेकंड आप लोग को रहेगा, उत्क्रमणीय तथा अनुत्क्रमणीय प्रक्रम को परिभाषित कर उनमें अंतर स्पष्ट कीजिए। अब देखो यहाँ से आप लोग के शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन भी बन सकते हैं। कैसे, अगर वो आप लोग के लिए, अ, जैसे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में पूछ ले कि उत्क्रमणीय प्रक्रम क्या होता है, तो आप लोग को ये क्वेश्चन जितने भी हैं तो आप लोग को इनमें वेरी शॉर्ट और short and long answer type question आप लोग के आ जाएंगे, इसी में से बन जाएंगे। तो जितने भी क्वेश्चन हम यूनिट में बताते हैं आप लोग को वो सभी करना है। एंड, uh, अगर आप लोग के इलेवन ट्वेल्थ या फर्स्ट ईयर के नोट्स रखे हुए हैं तो आप लोग उनसे भी अगर ये क्वेश्चन मिलते हैं तो आप लोग वो कर लीजिएगा। कुछ भी टॉपिक आप लोग को मिलते हैं तो वो कर लीजिएगा। ठीक है, तो ये आया सेकंड, उत्क्रमणीय अनुत्क्रमणीय प्रक्रम को परिभाषित कर उनमें अंतर स्पष्ट करना। इसी में आप लोग का ऊष्मा गतिकी एवं ऊष्मा रसायन में अंतर, ये भी आप लोग का इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक है, ये आप लोग का मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्वेश्चन थर्ड रहेगा, ऊष्मागतिक निकाय या तंत्र सिस्टम का क्या अर्थ है, ये कितने प्रकार के होते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। एंड नेक्स्ट आप लोग का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सीपी माइनस सीवी मेयर समीकरण, जो कि आप लोग का इंपॉर्टेंट रहने वाला है, आप लोग को लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। क्वेश्चन फाइव रहेगा, जूल थॉमसन प्रसार की व्याख्या कीजिए। क्वेश्चन सिक्स, और आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहेगा क्योंकि क्वेश्चन को समझना भी होता है कि कैसे क्या कुछ लिखना है। इन सभी के आंसर हम आप लोग को प्रोवाइड करा देंगे। क्वेश्चन सिक्स रहेगा, ऊष्मा गतिकी का प्रथम नियम क्या है, इसे गणितीय रूप में किस तरह व्यक्त किया जाता है।
क्वेश्चन सेवन पर आते हैं, कार्नो इंजन की दक्षता पर टिप्पणी लिखिए। ये आप लोग का इम्पोर्टेंट है बहुत ज़्यादा, ठीक है, ये आप लोग को याद कर लेना ही है। जितने भी क्वेश्चन है केवल यहाँ पे हम आप लोग को इम्पोर्टेंट ही बता रहे हैं। आप लोग यूनिट थर्ड में से इतने क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे, आप लोग का कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। क्वेश्चन एट, इसी में आदर्श गैस के समतापीय प्रसार में किए गए अधिकतम कार्य की गणना कीजिए। क्वेश्चन नाइन, समतापी प्रक्रम, आइसोथर्मल प्रोसेस व रुद्धोष्म प्रक्रम, एडिबेटिक प्रोसेस क्या है, उदाहरण सहित समझाइए। ये आप लोग के यूनिट थर्ड से मोस्ट Important Question हो जाएंगे। इतने आप लोग को यूनिट थर्ड से क्वेश्चन करना है, इन्हीं में से आप लोग के short and long answer type question बन जाएंगे। नेक्स्ट आते हैं यूनिट फोर्थ पर, तो और क्वेश्चन फाइव पर आते हैं। और अगर आप लोग मैथ्स या फिजिक्स से हो तो आप लोग को मैथ्स हम कंप्लीट करा चुके हैं, आप लोग playlist में जाके देख लीजिएगा। And physics second paper maths का कंप्लीट करा चुके हैं आप लोग, वो भी उसकी playlist में जाके ऑल वीडियोस देख सकते हो। जितने भी क्वेश्चन सॉल्व कराए हुए हैं वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। तो यूनिट फोर्थ पर आते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन फर्स्ट आप लोग का रहेगा विशिष्ट चालकता, तुल्यांकी चालकता तथा आणविक चालकता को समझाइए, इनका तनुता पर प्रभाव पड़ता, क्या प्रभाव पड़ता है। तो ये आप लोग इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ चुके हो, वो ही आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो। विशिष्ट चालकता की डेफिनेशन एंड तुल्यांकी और आणविक चालकता को समझाइए, ठीक है। तो अगर आप लोग के नोट्स रखे हुए हैं तो आप लोग को जरूरी नहीं है कि आप लोग न्यू न्यू तरीके से याद करो, अगर आप लोग को पुराना वाला याद है तो वो भी लिख सकते हो। क्वेश्चन सेकंड है अपना इसी में यूनिट फोर्थ में, सेल स्थिरांक क्या है, इसका निर्धारण कैसे करते हैं, इसी में ये आप लोग का इंपॉर्टेंट है question, most important question third. Kohlrausch के नियम लिखिए तथा इसके अनुप्रयोग का वर्णन कीजिए। इसी में आप लोग का राउल्ट का नियम होता है तो वो भी आप लोग का इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। क्वेश्चन फोर्थ है, प्रबल विद्युत अपघट्यों के लिए डिवाई ह्यूकेल सिद्धांत को समझाइए या श्रांति प्रभाव, इसी में आप लोग का आ जाएगा। तो देखो ये आप लोग के यूनिट फोर्थ है, अभी और भी है इसमें, ये क्वेश्चन आप लोग को जरूरी याद कर लेना है। क्वेश्चन फाइव रहेगा, आयनिक गतिशीलता निर्धारण की हिटार्फ विधि का वर्णन, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है हिटार्फ विधि। क्वेश्चन सिक्स इसी में चालकता सेल का सचित्र वर्णन कीजिए। क्वेश्चन सेवन रहेगा, रेडॉक्स विभव किसे कहते हैं, उदाहरण द्वारा समझाइए। इलेक्ट्रोड विभव को प्रभावित करने वाले कारक, ये आप लोग का लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में आ सकता है। एंड, uh, देखो क्वेश्चन सिक्स में आप लोग का नर्नस्ट सिद्धांत मीन्स नर्नस्ट समीकरण भी आप लोग का इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लेना ये वाला।
इन सभी के हम नोट्स आप लोग को प्रोवाइड करा देंगे। ठीक है, इतना क्लियर है। ये आप लोग लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में कर सकते हो। इलेक्ट्रॉन विभव को प्रभावित करने वाले कारकों को समझाइए। देखो समय मतलब जैसे कि कुछ शब्द सीमा होती है, अगर लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आता है तो आप लोग को बड़ा से बड़ा क्वेश्चन लिखना है, ठीक है। और जो क्वेश्चन नहीं बनते हैं वो आप लोग लास्ट में करिए, लेकिन करके आइए, एक भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है। क्वेश्चन एट, सेल के विद्युत वाहक बल मापन विधि का सचित्र वर्णन, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी हमने क्वेश्चन यूनिट थर्ड और फोर्थ में बताए हुए हैं, तो आप लोग को इतने क्वेश्चन इन यूनिट से करना है minorchemistry में। नेक्स्ट पर आते हैं यूनिट फाइव पर। और वीडियो पसंद आए तो please like share and comment जरूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। तो आते हैं नेक्स्ट यूनिट फाइव पर। और आप लोग को हम आइकॉन पर भी वीडियो दे देंगे, तो आप लोग इसकी नेक्स्ट वीडियो देख सकते हो, जो कि मेजर Chemistry का करा देंगे हम। क्वेश्चन फर्स्ट रहेगा यहाँ पे, निम्न को उदाहरण से समझाइए। इसमें आप लोग की तीन, आ, तीन टॉपिक रहेंगे, ये आप लोग को बहुत अच्छे से याद करने हैं। प्रावस्था, घटक, स्वतंत्रता की कोटि। तो प्रावस्था के बारे में आप लोग को जानकारी होनी चाहिए, घटक क्या होते हैं ये, और स्वतंत्रता की कोटि। नेक्स्ट आते हैं इसी में यूनिट फाइव में क्वेश्चन सेकंड, जल तंत्र के लिए प्रावस्था आरेख की व्याख्या उचित, उचित चित्र के साथ कीजिए। जल तंत्र के लिए प्रावस्था आरेख ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, प्रावस्था आरेख। इसी में क्वेश्चन थर्ड जो कि आप लोग का मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है, प्रावस्था नियम का प्रयोग एक घटक तंत्र में कीजिए जिसमें अधिक ठोस अवस्था हो। इसी में आप लोग को अथवा करके दूसरा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सल्फर तंत्र का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाकर वर्णन करो। क्वेश्चन फोर्थ रहेगा, संघनित प्रावस्था नियम क्या है? दो घटक तंत्र लेड सिल्वर तंत्र पर संघनित प्रावस्था नियम। क्वेश्चन फाइव रहेगा, क्लाउसियस क्लैपेरॉन समीकरण क्या है, इसकी व्युत्पत्ति कीजिए। इसी प्रकार के और वीडियोस आप लोग देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। क्वेश्चन सिक्स रहेगा, उदाहरण सहित समझाइए मित स्थायी अवस्था, संक्रमण बिंदु एवं त्रिक बिंदु। ये आप लोग का टिप्पणी ज़्यादातर क्वेश्चन में पूछी जाती है, हर यूनिट से ज़्यादातर टिप्पणी पूछी जाती है। क्वेश्चन फाइव में तो मतलब यूनिट फाइव में तो ये इंपॉर्टेंट ही है कि आप लोग को टिप्पणी पूछी जा सकती है। इसी में क्वेश्चन सेवन रहेगा, सर्वांगसम व असर्वांगसम गलनांक में अंतर स्पष्ट कीजिए। ठीक है, तो ये थे आप लोग के थर्ड फोर्थ फिफ्थ यूनिट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और वीडियोस playlist में जाके देख लीजिएगा। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bsc 2nd year की सभी प्रकार की वीडियो जो कि neweducationpolicy के बेस हैं, आप लोग playlist में जाके देख सकते हो। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।